बहादूरगड की बात करें बहादूरगड में किसानों ने दिल्ली रोतक नेशनल हाइवे नंबर 9 को जाम कर दिया है भारी संख्या में महिलाएं भी अब सड़के पर बैठ चुके हैं तो वहीं आपको बता दे कि राश्ट्य किसान ने था रमेश दलाल की अगवाई में किस बहादूरगड की अभी बात कर रहे हैं बहादूरगड में किसानों ने दिल्ली रोतक नेशनल हाइवे नंबर 9 को जाम कर दिया है भारी संख्या में महिलाएं भी अब सड़कों पर उतर आई हैं सड़कों पर आकर बैठ गई हैं ऐसे में दुरुग शक्ति भी नजर आ रह रोड जाम कर दिया है और ये जो रोड है आपको बता दे कि रोतक नेशनल हाइवे नंबर 9 इसे जाम किया गया भारी संख्या में महिलाएं भी सड़कों पर जो बैठी हुई है उनकी तस्वीर भी सामने आई है राश्ट्र किसान नेतार रमेश दलाल के अगवाई में किसा किसानों ने हाइवे पर जाम लगा दिया पुलिस ने अलाकि समझाने की कोशिश की इस दुरान की सड़क को जाम मत कीजिए खालाकि आज हर्याना बंद है लेकिन उसके बाप जूद भी किसानों ने पुलिस की नहीं सुनी रोड को जाम करती है तो ऐसे में अब जब हर्याना बंद का आवान किया गया उससे पहले पुलिस रिदिकारियों के तरफ से क्या कुछ का गया था वो सुनना भी एहम हो जाता है सुनाते अभी जो आसोदा टोल पे जैसे आप देख सकते हो दस से पंदरा जो हैं यहां पे किसान आये हुए हैं और जो फार्मर लेडर हैं उनसे बात्चीश चल रही है और उन्होंने आसवाशन भी दिया है कि सारी चीजें जो है किसी भी कानुन विवस्था की कोई इसमें दिक्कत नहीं आएगी और जो सिमित दाइरे में उनको अपना विरोध पर कट करेंगे तो उसके लिए कितने जवा कि ड्यूटी लगाई गई है दो कंपनी आसोदा टोल पे हैं और एक एक कंपनी छारा रोध और आसोदा रेलवे स्टेशन पे हैं जो अगर इस परकार से कोई हो राती है तो जो लो एंडोर्डर एक्यूपमेंट है वो हमारा स्टेंबाई रख़ा है